Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे संसद सुरक्षा में चूक के बारे में। 13 दिसंबर को संसद का शीतकालीन सत्र का अधिवेशन चल रहा था। संसद की कार्रवाई के दौरान दो लोग सुरक्षा घेरा तोड़कर संसद में घुस गए, जिससे संसद में अफरा-तफरी मच गई। ऐसा होते ही सुरक्षा कर्मी फौरन सक्रिय हो गए और उन्होंने दोनों आरोपियों को पकड़ लिया। संसद के अंदर दो व्यक्तियों के कूदने के मामले ने सुरक्षा को लेकर एक बड़ी चिंता पैदा कर दी है। सवाल ये है कि क्या कोई भी व्यक्ति संसद में इस तरह से घुस सकता है? यह सुरक्षा में कितनी बड़ी चूक है, ये भी सवाल जरूर बनेगा। क्या इससे देश की संसद की सुरक्षा व्यवस्था में बदलाव करना पड़ेगा? यह कैसे सुनिश्चित किया जा सकेगा कि आइंदा ऐसी घटना फिर से ना हो? क्या कूदने वाले लोग आतंकी हैं या उनका कुछ और मकसद था? लेकिन इसमें और 22 साल पहले 13 दिसंबर को ही हमले में क्या अंतर है? क्या दोनों को एक ही तरह का हमला माना जा सकता है? यह विचार करना जरूरी है। तो चलिए देखते हैं मामला क्या है। देश की संसद के भीतर निचले सदन में सत्र के दौरान सुरक्षा व्यवस्था में चूक उस वक्त सामने आई जब दर्शक दीर्घा में बैठे दो शख्स अचानक लोकसभा में कूद गए। संसद भवन पर आतंकवादी हमले की 22वीं बरसी के दिन संसद से जो वीडियो सामने आया है, उसमें एक शख्स को मेजों पर कूदते हुए देखा जा सकता है और सुरक्षा कर्मियों के अलावा कुछ सांसद भी उन्हें पकड़ने की कोशिश करते नजर आ रहे हैं। सुरक्षा की चूक की घटना के बाद दोनों आरोपियों को पकड़ लिया गया है। वहीं संसद के बाहर नारेबाजी कर रहे दो लोगों को भी गिरफ्तार किया गया है। इस घटना के बाद दर्शक दीर्घा को अगले आदेश तक के लिए बंद कर दिया गया है। बताया जा रहा है कि हमले के लिए पूरी प्लानिंग की गई है और इस मामले में छह लोग शामिल हैं, जिनमें से पांच लोगों की पहचान भी हो चुकी है। साल 2001 को भी 13 दिसंबर को ही जिस दिन संसद पर हमला हुआ था, उस हमले में पुरानी संसद का मुख्य द्वार तोड़कर आतंकी घुस गए थे और इसमें नौ जवान शहीद हुए थे। तब संसद के बाहर ही सुरक्षा कर्मियों ने सभी हमलावरों को मार गिराया था। अब हम बात करेंगे संसद में गैलरी यानी दर्शक दीर्घा के बारे में। विजिटर गैलरी यानी दर्शक दीर्घा संसद के ऊपर होती है। यहाँ से आम लोग सदन की कार्रवाई देखते हैं। दर्शक दीर्घा में बैठने के लिए आगंतुकों को विशेष पास मिलता है। संसद की कार्रवाई को लाइव देखने के लिए केवल एक घंटे की अनुमति मिलती है। यह पास संसद सचिवालय द्वारा बनाया जाता है। इसके अलावा आप किसी भी सांसद के जरिए भी पास बनवा सकते हैं। सांसद के परमिशन और उसके हस्ताक्षर के बाद ही विजिटर्स को पब्लिक गैलरी में बैठने का मौका मिलता है। सांसद की सिफारिश के बाद ही या तो सिंगल और ग्रुप पास बनवाया जा सकता है, उस पास में उसका नाम भी लिखा होता है। अगर बात करें संसद के 2001 के हमले के बारे में, तो 13 दिसंबर 2001 को संसद में विंटर सेशन चल रहा था। महिला आरक्षण बिल पर हंगामे के बाद ग्यारह बजकर दो मिनट पर सदन को स्थगित कर दिया गया। इसके बाद उस समय के प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी और विपक्ष की नेता सोनिया गांधी संसद से जा चुके थे। करीब साढ़े ग्यारह बजे उपराष्ट्रपति के सिक्योरिटी गार्ड उनके आने के लिए बाहर इंतजार कर रहे थे और तभी सफेद एम्बेसडर पर सवार पांच आतंकी गेट नंबर 12 से संसद में घुस गए। उस समय सिक्योरिटी गार्ड निहत्थे हुए करते थे। ये सब देखकर सिक्योरिटी गार्ड ने उस एम्बेसडर कार के पीछे दौड़ लगा दी। तभी आतंकियों की कार उपराष्ट्रपति की कार से टकरा गई। घबरा कर आतंकियों ने अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। आतंकियों के पास ए के फोर्टी सेवन और हैंड ग्रेनेड थे, जबकि सिक्योरिटी गार्ड निहत्थे थे। गोलियों की आवाज सुनते ही सीआरपीएफ की एक बटालियन भी एक्टिव हो गई। उस वक्त संसद में देश के गृह मंत्री लाल कृष्ण आडवाणी, प्रमोद महाजन समेत कई बड़े नेता और पत्रकार मौजूद थे। सभी को अंदर ही सुरक्षित रहने को कहा गया। इसी बीच एक आतंकी ने गेट नंबर एक से सदन में घुसने की कोशिश की, लेकिन सिक्योरिटी फोर्सेस ने उसे वहीं मार गिराया। इसके बाद उसके शरीर पर लगे बम में भी ब्लास्ट हो गया। बाकी के चार आतंकियों ने गेट नंबर चार से सदन में घुसने की कोशिश की, लेकिन इनमें से तीन आतंकियों को वहीं मार गिराया गया। इसके बाद बचे हुए आखिरी आतंकी ने गेट नंबर पांच की तरफ दौड़ लगाई, लेकिन वो भी जवानों की गोली का शिकार हो गया। जवानों और आतंकियों के बीच साढ़े ग्यारह बजे शुरू हुई मुठभेड़ शाम को चार बजे खत्म हुई। संसद पर हमले के दो दिन बाद ही 15 दिसंबर 2001 को इसके mastermind Afzal Guru, S A R Gilani, Afshan Guru, Shaukat Hussain को गिरफ्तार कर लिया गया। बाद में supream court ने गिलानी और अशफाक को बरी कर दिया, लेकिन अफजल गुरु की मौत की सजा को बरकरार रखा। शौकत हुसैन की मौत की सजा को भी घटा दिया गया और 10 साल की सजा का फैसला सुनाया गया। 9 फरवरी 2013 को अफजल गुरु को दिल्ली की तिहाड़ जेल में सुबह 8 बजे फांसी पर लटका दिया गया। अब हम देखेंगे कि 2001 के हमले और वर्तमान की इस घटना में क्या अंतर है।
दोनों हमलों में एक अंतर यही है कि जहां 2001 में हमला पुरानी संसद पर हुआ था, वहीं इस बार नई संसद में सुरक्षा घेरा तोड़ा गया है। 2001 में हुए हमले में जहां हमला संसद के बाहर से ही हुआ था, वहीं इस बार जो हमला हुआ है उसमें सुरक्षा तोड़ने वाले दो शख्स पहले संसद के अंदर औपचारिक तौर पर घुसे थे और अंदर आने के बाद उन्होंने सुरक्षा घेरा तोड़ा है। 2001 के हमले में पांच आतंकियों ने हथियारों के साथ हमला किया था, जो सुरक्षा के लिहाज से बहुत बड़ी चूक मानी गई थी। लेकिन इस बार जो हमला हुआ है वे दो लोगों ने किया है। पहले आतंकियों ने हथियार लेकर सीधा हमला किया था, लेकिन इस बार का हमला बाकायदा संसद भवन में घुसने के बाद किया गया है और हमले में बंदूकों की जगह स्प्रे का इस्तेमाल किया गया है। वहीं पहले हमले में हमलावरों को मार गिराया गया था और इस बार उन्हें पकड़ लिया गया है। अगर वर्तमान घटना पर कार्रवाई की बात करें तो उन सभी के खिलाफ धारा 120 बी और यूएपीए के तहत कार्रवाई हो रही है। माना जा रहा है कि इस घटना के तार कुछ ज्यादा लंबे हो सकते हैं। लोकसभा सचिवालय के अनुरोध पर केंद्रीय गृह मंत्रालय ने घटना की जांच के आदेश दे दिए हैं। सीआरपीएफ के महानिदेशक अनीश दयाल सिंह की अध्यक्षता वाली जांच समिति में अन्य सुरक्षा एजेंसियों के सदस्य और विशेषज्ञ भी शामिल होंगे। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.